अब ये तिने टाइम आई हैं आज बारे तो कैसे पढ़े और कैसे बढ़े नमस्कार स्वागत है आपका आप देख रहे हैं मेरा गाओ मेरा देश मैं हूँ आपके साथ कावेश चौह जहां एक और उत्तप्रदेश की सरकार बेहतर सिक्षा के लिए तरह तरह की उज़नाई चला रही है ताकि हर तबके के बच्चे को बेहतर सिक्षा उपलब्ध कराई जासके हैं बच्चों के बेहतर भविश्य और अच्छे भविश्य के लिए सरकार सिक्षा पर लाखों करोडों रुपए खर्च कर रही है लेकिन वही नीचे बैठे अधिकारी और सिक्षा देने वाले अध्यापक सरकार की सारी कोशिशों पर पानी फेरते हुए उनकी तमान कोशिशों पर पलीता लगाते हुए नजर आ रहे हैं ऐसा ही मामला फतेहपुर जिले में अमौली विकास खंड के कुंदे रामपुर के रामपुर गाओं के प्रात्मिक विद्यालेका है जहां बच्चों के भविश्य के साथ खिलवार किया जा रहा है न्यूस वर्ल इंडिया की टीम यहां पहुँची तो बच्चे तो दिखाई दे रहे थे लेकित एक भी टीचर वहां मौझू के विश्वास की बच्चे थे स्कूल टीचर एक भी मौझू के था इन सभी चीजों को लेकर टीम लेक रिपोर्ट बनाई है सबसे पहले आप इस रिपोर्ट हो दिखे फिर चर्चा की शुरुआ करें रिपोर्ट बच्चों के भाविश्य के साथ खिलवार इस गोल में बच्चे तो हैं लेकिन सिक्षक नहीं स्कूल चड़ रहा है राम भरू से जहां एक और उत्रप्रदेश की सरकार बहतर सिक्षा के लिए तरह तरह की योजनाय चला रही है ताकि हर तपके के बच्चे को बहतर सिक्षा उबलब्द कराया जा सके बच्चों के बहतर भविश और उनके भविश के लिए सरकार सिक्षा पर लाको करोड उपय खर्च कर रही है लेकिन वही नीचे बैटी अधिकारी और सिक्षा देने वाली अध्धापक सरकार की सारी कोशिशों पर पानी फेरते नसर आ रहे है ऐसा एक मामला फतेपूर जिले में मौली विकास खंड के कुंदे रामपूर के रामपूर गाओं के प्रात में विद्याले कहा है जहां बच्चों के भविश के साथ खिलवार पुड़ा है बता दे न्यूजवल इंडिया की टीम यहां पहुची तो बच्चे तो दिखाई दी है लेकिन यहां पर एक भी सिक्षक मौजूर नहीं था जब इस बारे में हमने स्कूल के बच्चों से बात की तो सुनी जरा उन्होंने क्या कहा तो सुना आपनी टीचर तो साल दो साल में आते हैं लेकिन टीचरों को तनख्वा हर महीने दी जाती है वही जब ग्राम प्रधान, अभी भावक और ग्रामी स्कूल पहुचे और किसी सिक्षक के ना होने के शिकायत एबियस्य से की तो आनल फानल में सिक्षक मैडम 12 बजी स्कूल आई और आते ही प्रधान को धमकाने लगी और कहने लगी कि मेरी पहुच बहुत उपर तक है मेरी जब अच्छा करेगी मैं तब आऊंगी अच्छा हमको की दे रही हो हमें आप हमें दम्की दे रही हो आ पहुमें दम्की दे रही है वाइस नहीं को रहा हैंगे क्या किया तरू के लिए किया बताये आप नहीं किया बताये आप नहीं किया वाइस मामने को लेका ग्रामप्रधान और अभी-पाव्ड़ अब जिलादिकारी अपोना दूबे से हमने मांगी कि मामने की जाच करें और बच्चों के भविश्य के साथ खिलवार करने वाली सिक्षका के खिलाफ आवश्य कारवाही की जाए मैं जाच काफे दिरों से एक वर्फ देखा ही नहीं जब माले लगा इसमें पूशा गया तो इसकिन बारा बज़े आए अच्छा आपस बच्चे लड़ गाए लड़ने के बाद बच्चे जब मालों के घरजन मेरे घर गाए तो पहुंचा तो वहाँ पूचा नहीं थी जब सकते हैं कि आज कि बच्चे देश्का भविष्य होते हैं लेकिन जब बच्चों के साथ सिक्षक खिलवाड करने लगे तो समझ सकते हैं कि लाकिर किस तरह देश का बहतर भाविश्य होगा वियर रिपोर्ट न्यूस वर्ल इंडिया तो यह रिपोर्ट देखने के बाद आप सोच रहे होंगे कि जो एजुकेशन सिस्टम के हम बात करते हैं जब यहाँ पर सिक्षिका जो एक आप देख रहे थे लगातार तस्वीरों में उनको देखकर तो ऐसे लगता है कि यह एजुकेशन सिस्टम तो दरसल ना तो एजुकेटिड है और नीदर यह कोई सिस्टम मालूम पड़ता है ना तो एजुकेटिड है और ना ही यह कोई सिस्टम मालूम पड़ता है तो यह तस्वीरे आपको फतेव पूर से दिखा रहा है जांकी तस्वीरे दरसल अपने आप में ऐसा लगता है कि कोई मजाग चल रहा है और व्यंग चल रहा है लेकिन एक तरफ और देखिए आप कि बच्चों के भविश के साथ कितना गंभीर खिलवार चल रहा है इसको लेकर हमारे साथ बाचीत के लिए ग्राउंड से हमारे रिपोर्टर बबलू सिंग जी जुड़ गया है फदेपूर से बबलू जी सबसे पहले तो आप उस प्रात्मिक विद्याले के बाहर हैं जहां पर हमने सुना है कि बच्चे तो पढ़ने पहुँच रहे हैं स्कूल भी है मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर है इंट की दीवारे हैं इंट की दीवारों के अंदर बच्चे हैं लेकिन उन्हें पढ़ाने के नाम पर जो लोग मोटी तंखा ले रहे हैं सिक्षक को बात कर रहा हूं मैं आपर वो सिक्षक नहीं है तो वो कब आएंगे वो सिर सिक्षिका जो हैं तो फिर उनके ऊपर बैठे अधिकारी जिनके उनके उपर कारवाई करनी चाहिए थी वो अधिकारी कहा है उन अधिकारियों से आपने बात चीट करनी की कोशिश की क्या कुछ कह रहा है और टीम से में लगातार कहूंगा कि आप फोन लगाई हो फिर ठीकारियों को जी बबलु जी, मैं कह रहा हूँ, जो वो सिक्षिका है, उनके उपर जो बैठे अधिकारी है, उन तक ये बात पहुची जरूर होगी, अगर तीन साल तक नहीं पहुची, तो मतलब उपर वाले अधिकारी भी सो रहे हैं, और अगर ऐसा है, तो कोई कारवाई क्यों नहीं हुई, अगर ऐसा नहीं है तो जहां एक तरफ बताया जा रहा है कि ग्राम प्रधान और इनके मौझूद को खंड सिच्छा दिकारी को एक ग्यापन देते हो बताया है कि मौगे पर खंड सिच्छा दिकारी पहुंच करके रिजिश्टर मेंटेन करने वाले उसको सीज किये हैं सीज किये हैं और सीज करने के बाद क्या किये हैं आज की तस्वीर क्या है सीज करने से क्या कुछ निकल कर सामने आया क्या चीज़े ठीक हुई सर इसमें अधिकारी बात करने के लिए तयार नहीं है इस पर जब बात करना चाहते हैं तो संपर नहीं हो पाता है मतलब अधिकारी बात करने के लिए तयार नहीं है ये क्या बात हुई है अधिकारी बात करने के तयार नहीं है सिक्षिका तीन सालों से आ नहीं रही है ये फतेपुर जिले की ही बात है कि आफिर कहीं और की बात है अंडमान निकोबार की हम बाते करें ये तो उत्रप्रदेश की बात है यह ठीक है मैं एसाइन्मेंट टीम से कहूंगा उच्छादिकारियों का फोन कीज़ेगा पैश करेंगा और एक और चीज जानना चाहूंगा यह महज एक सिक्षिखा का मामला है या फिर तमाम जो और भी सिक्षक हैं वो भी इसी तरीके का रवई यह अख्तियार किये हुए है बबलू जी मैं यह कह रहा हूं कि यह एक सिक्षिका वहर के उत्रा ही मामला है या फिर और भी ऐसे सिक्षक हैं जो आते ही नहीं है जी ऐसे मामले यह फटेपुर का सबसे किनारचेत पर जाता है और यहां पर समय से कोई विद्याले में सिच्चा को कभी समय से आते नहीं बच्चों के भविस के साथ खिलवाल किया जाता है मेरे साथ कुछ चोटे-चोटे नौनियाल बच्चे हैं मैं इनसे बात करता हूं जी बिल्कुल बात कीजिगा जी बेटा तुम्हारा क्या नाम है बीच से क्या तुम्हें बोलना नहीं सिखाए गया कौन सिक अच्छा में हो इस तीन में चले मेरे साथ दूसरा एक बच्चा है बेटा क्या नाम है तुम्हारा अच्छा लोकेंद्रा क्या क्या बताये जाता है इसकूल में ठीक है थोड़ा सा रुकिए का बबलू जी इस स्वागत है संजय जी आपको बहुत स्वागत है सर आपको मेरी आडियो मिल रही है सर संजय कुष्वाज जी आप तक मेरी आवास पहुंच रही है चलिए ठीक है संजय कुश्वा जी को शायद मेरी आवाज नहीं पहुंचने को आ फिर ट्राय करेंगे इंसे बातचीत करने के लिए लेकिन बबलू जी आप बहाँ पर जो नॉलियार मौझूद है बच्चे मौझूद है उसे आप बातचीत कर रहे हैं उनसे जारा बताईए क लिए प्रदानाद देव का यह कब से आई हैं नहीं है अच्छा इस तिन के बज़े आई तैनिवास के बारा बज़े आई हैं चलिए मेरे साथ एक हैं यहां पर उनके अभी भावाक हैं इन से हम बात करते हैं चाचा जी आपको क्या नाम है जी आपको अवाव करते हैं ते करते हैं तो रहे हैं तो इस अभी आपर एगवर कोशिशंच जो यह है वह वह वही बहुआ है थाल्याना सब्सक्राइब करें के लिए? सबसे पहले तो आप उनसे बात कीजिए और जो बच्चे वहां पर मौझूद है जो बता रहे हैं कि यह जो इनके सिक्षक हैं वो बता रहे हैं कि काफी सालों से नहीं आ रहे हैं और यह चंबित करने वाली बात है कि बच्चे बता रहे हैं कि एक जिनका यह नाम ले रहे थे भी कि वो तो तीन साल से नहीं आई है और जब ग्राम प्रधान और आप वहां पर पहुंचते हैं यह ऐसा मामला यह कोई नया मामला नहीं सर यहां यह फट हो जी वह हमारे साथ यहां पर ग्राम प्रधान मौझुद है हम इनसे बात करते हैं जी आपका क्या नम है तर्वेश पुमा चीज़ आप प्रधान है यहां पर क्या दिनों प्रधान हैं प्र॥ petites का कभी आई हैं सो तीन साल से जी कि भाट ma जानकारी दिए तो बता रहे हैं छुक्ती में है तो मेरे पास सूचना गई तो मैं घर में था नहीं है थीक है बबलु जी रुकेंगे यहां पर श्रीमती अपूर्वा दुबे जी जो डियम है फते पूर से वह हमारे साथ इस वक्त मौझूद है वोल नाइन पर बहुत बहुत स्वागत है मैं आपका न्यूस वर्ल इंडिया जोटने की कोशिश करेंगे बबलु जी के पास चलता है वो कह रहे हैं कि वो 3 साल स नहीं आई थी कर् उनको बता ऱहां कि पहली बार देखा गया तो उनके ग्राम के अंधर ही अंतरकत्य विद्याले है ये बना हुआ है तो त delegates बात की जानकारी ग्राइम प्रदान को ही को एक साल के अंडर कर आव सह से जी सीधा ही रिख फारके आप स्टेब्स हमारे चैनल में आपको बहुत स्वागत है Aap सबतां इसक skipping और बार शूट में सोंचाला है भी लांग सोंचाला है उसके मेर जाता रहा हूं तो यहां मुझको कभी उदिखी नहीं और पहली बार मुझको सन्युमार को दिखी है, मैं आया था तो उसमें आपस में बच्चे भिड़ गाये थे, लड़ गाये तो मेरे पास सूचना गई, तो एक गारजियन गए तो बताया कि मेरे बच्चे को मारा है बच्चोंने, फिर इसके बाद मैं हजरत पूर से आया हुआ थ बबलू जी, एक सेकेंड रुखेगा, क्योंकि लगाता है, फोन लगा रहे हैं, उनसे बातचीत करेंगे, लेकि इससे पहले यह चीज़ स्पेसिफिक रूप से क्लियर हो जाये थोड़ा सा, कि एक सिक्षिका का मामला है, पर्टिकुलर्ली एक टीचर जो है, उनका मामला है या फिर यह सभी सिक्षिकों का इसी तरीके का वेवार है, यहां पर सर यह जितना भी किनारा पड़ता है, यहां पर समय से कोई भी सिच्चक मोगे पर नहीं पहुंचता है, और यहां आला अधिकारी भी मिलकुल सुस्त जीरो परसंट पर रहते हैं हमेशा सर, यह कोई नया मैडम भी साब हमाइस बहुत जल जोड़ेंगे ठीक है बबलू जी आप बात कर रहा है वह बात थोड़ा कलेर करिएगा फिर आगे बढ़ते है इना कर दो जनकारी दे रहे देधारा मुझा जी है और हमारे साथ कुछ अभी वावग भी हैं इसे हम बात करते हैं जी आपके बच्चे इसमें क्लास में पटे हैं आपके बच्चे क्या पढ़ा जाता है आप इस बारे में जानकारी हैं हम को यह देख रहे हैं दो साल से एक भी पढ़ाई हो रही हो जैसे कि अभी यह सिच्छक का मामला का मामला आया है आप आरूप लगगा है कि यह सिच्छक तीन साल से नहीं आ रही है कि यह सिच्छिका की आप जिक्र कर रहे हैं बार बार हर कोई उनका नाम बता सकते हैं कि यह सिच्छका का नाम बत्पृति वर्मा है और यह अप पूर्वा जी हमारे साथ जुड़ चुकिया अप पूर्वा दुबे जिलादिकारी हैं फते पुर से मैं बहुत-बहुत स्वागत है आपका न्यूस वोल्ल इंडिया पर जी मैं आपको मेरी आवाज आ रही है न्य अगला द्रमिल्में नहीं बाई अब लुगा पर चोटे बच्चे भी मौजूद होंगे उनसे भी बातशीत करिए का वो क्या कुछ कह रहा है जो यहां पर पढ़ते हैं अज आज आज बताओ तुम पढ़ते हो क्या नाम बटा तुम्हारा अनिकेट कौन से क्लास में जाता है तुम्हार कलासे जलती है चार यहां पर जो है वो समय चैह करते हैं विख कभी समय से कभी तो यह जो आपकी अ फ्राज प्रीति वर्मा आ रहु भार चारतियों से नहीं जो क्या कैसा क्याWAN यह धिये करें कभी आई है तुर आर. जैसा कि आरोप है के उपर कि तीन व एक जि हमारे साथ कुछ और बच्चे हैं और बच्चे बदने लिए बट्टी आज़ां चाल बड़ा क्या नाम है तुम्हारा लोकेंड अचालो के इसी क्लास में पड़ते हैं ऐटमें जी तो तुम्हारी अदाना आद्शाना आपका यह कब से नहीं आही हैं इस तुम्हारा प्रवाया जाता है यहां पर मेरे साथ और भी अभी वहावक है अभी वहावक उसे बात करते हैं जी कि यहां पर और पूछे का जो इनके पेरेंस वहां मौझूद है उनसे एज पूछे का बाबलू जी कि कभी इस चीश्च के शिकायद की गई कि इस चीज के इनोंने इस से पहले शिकायत कि कि या hatte आ नहीं आते हैं कोई पढ़ाने नहीं आता है कभी अधिकारियों से इस बात की शिकायत की गई थी वो यह कुछ आयका पढ़ाए की सिर्च हो साथ पढ़ाई से नृट या होगो यह तो टीचर अरोप लगा है कि वो तीन वर्सों नहीं cooperation हो तो मैं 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 आपको मेरी आवाज आ रही है कि मैं मैं आपको मेरी आवाज आ रही है पूर बज़े मैं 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 आपको मेरी आवाज आ रही है आवाज मिल पा रही है आपको मेरी चलिए जी हमारे साथ एक और अब आपका क्याना में अच्छा बबुचिन से ये पूछे हैं कि कभी अधिकारियों को इस चीज की शिकायत की गई अगर ये लोग कह रहे हैं कि सालों से सिक्षक और इसी तरीके का रवया रहा है इसी तरीके का तो फिर किसी अधिकारी से शिकायत की गई इनोंने किसी के संग्यान में ये बात लाई है अच्छा आपको क्या नाम है चाचा आपको बेटा कौन सी कच्छा में पढ़ता है दो में था अच्छा लड़की चार में तो यहां पर पढ़ाई होती है अच्छा जैसा कि अभी बताया आरोप लगा है प्रधाना अध्यापका के उपर किये तीन वर्दों से नहीं आई है कहां तक ये सच है तो इसकी सिकायत आपने उच्छ अधिकारियों से की है अजी कई बार की ये सिकायत कोई सुनता नहीं है क्या है कि अगरें या अट्छ आदम की देख रहें कि जो पर आपकर हो जाकर अच्छा दम क्या मिंदे रहें दिया जा रहा है चलिया ठीक है कर सब्सक्राइब ओल्लाइन पर जुड़े हुए हैं एक दर्शक पी हमारे साथ ओम पर जुड़े हुए हैं वो भी कुछ कहना चाह चलिए ठीक है बबलू जी बबलू जी का ओडियो करिए का बबलू जी बात कर रहे हैं कुछ अब विवावकों से अरफ मैं चाहिए साथ और कुछ नंहाल बच्चे हैं इंसे हम बात करते हैं सर क्या नाव बेटा तुमारा चाह ऐसे आजागो क्या नाम बेटा तुमारा अच्छा यहां पर पढ़ाई होती है जी नहीं पाइब कोई सी गच्छा में हो तुम प्रिटी प्रिटी मडम आती है नहीं कितने दिन से नहीं आई है दो तीन साल से नहीं आई आई अचा तो आपको पढ़ाई कैसे पढ़ाई आती है यहां पे सरकार एक तरह पैथी कि हम अच्छी सिच्छा देंगे तो क्या आता तुम्हें कुछ आता है तुम्हें गिंती आती है आती है एक से दस तक का सुना तो बिटा पहला आता है चले तो आपको बारा को पहला सुना बिटा जी जैसा कि कहा जाता है कि यहां पर सिच्छा ग्रांड नहीं होती पर यहां देखा जा रहा है कि बच्चे कुछ यहां पर पीचर आते हैं कुछ ना कुछ सिच्छा ग्रांड करते हैं बच्चे और और बच्चे भी हमारे साथ इंसे हम बात करते हैं बिल्कुल बबलुजी आप करेंगे लेकिन कारिकरम क्योंकि लगातार लाइव चल रहा है ऐसे आपको बतादू कि लगातार हमने बताया कि किस बारे में बातचीत कर रहे हैं लेकिन उनका तरफ से हमारी आवाज भी पहुंची लेकिन उन्होंने फोन जो है अभी तक रिसीव नहीं किया है इसको लेकर आप हम दूसी तरफ चलते हैं को काफी दर्शक जो है वो भी हमारे कारेकरम को देखकर लाइव जुड़े हैं बहुत बहुत स्वागत है आपका मैं जी बिल्कुल आपना नाम बताईएगा सब्सक्राइब और यह बच्चों के बहुत से जोड़ा सब्सक्राइब जरूर होनी चाहिए अगर को अधिकारी नहीं करता तो फिर उसके खिलाब भी कारवाई होनी चाहिए और यह सबसे महतुपूर चीज यहां पर यह है कि आप जैसे आम लोग भी काड़करम को देखकर फोन कर रहे हैं लेकिन इसके बावजू जो अधिकारिय आप जाता है क्योंकि जैसे आधिकारों को बात करने कि यहां पर कोशिश की जारे को अधिकारी बात करने के लिए तैयान नहीं है जब्कि बच्चों के भुष्चे से खुले हम खिलवार हो रहा है बैट हम की बात की जाए तो वह तीन साल सो इसकोल में नहीं आ रही है तो पर आपको बाप करेंगे बिल्कुल और यह चीज और क्लियर कर देनी चाहिए जब सरकार कहती है कि स्कूल चले हम बच्चों के लिए तो यह और बता देना चाहिए कि सिक्षकों के लिए भी है कि आपको भी स्कूल जाना है आप भूल रहे हैं जाना बिल्कुल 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 चले बहुत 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 शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए तो बबलु जी लगातार हमारे साथ थे और लगातार हमको बता रहे थे कि किस तरीक जो तक स्कूल नहीं पहुंचते प्रात्मिक विद्याले नहीं पहुंचते और लापरवाही की हद इस कदर हावी है कि एक सिंख्षिका तो बता जा रहा कि तीन सालों से आज तक अनके खाते में हर महीने जो सरकार की और से जो salary है वो बढ़ रही है दी जा रही है लेकिन तीन सालों से school में सिख्शिका नहीं आई है जो उनका काम है पढ़ाने का तीन सालों से इनुने नहीं किया है इसके बावजूद आज तक कोई कारवाई नहीं हुई अब आप सिस्टम क्या पूरा घालमेल समझ सकते हैं और जब लगातार अधिकारियों से बात करने की कोशिश कर रहे हैं तो अधिकारियों का क्या रोल है यह आपने लाइव देखा है कि किस तरीके से हमने फोन की आडियो भी आपको सुनवाई किस तरीके से बात को सुनकर अंसुना करना किस तरह सब कुछ सुनकर भी बातों को ना सुनना ना समझना यह इंकार दिखाता है कि सिस्टम में सब कुछ ठीक नहीं है फिलाल के लिए शुक्रिया झाल